हरियाणा की हर अपडेट के लिए बेल आइकन दबाएँ और सब्सक्राइब करें S TV Haryana news.
मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने शनिवार को video conferencing के जरिए सभी उद्यमियों को संबोधित किया। प्रदेश के सभी जिलों के लघु उद्योग भारती एसोसिएशन के पदाधिकारियों के साथ बातचीत की। इस दौरान उप मुख्यमंत्री Dushyant Chautala भी मौजूद रहे। मुख्यमंत्री ने कहा कि राष्ट्रव्यापी लॉकडाउन के दौरान सभी राज्यों की आर्थिक गतिविधियों पर प्रभाव पड़ा है और इन्हें चरणबद्ध तरीके से खोला जा रहा है। उन्होंने कहा कि हरियाणा के वर्ष 2015 की उद्यम प्रोत्साहन नीति की पूरे देश में सराहना हुई थी। अब अगस्त 2020 से नई उद्यम प्रोत्साहन नीति तैयार की जा रही है, जिसमें सभी हितधारकों से सुझाव लेकर फिर से देश की सबसे अच्छी उद्योग नीति बनाने का संकल्प लिया गया है। मुख्यमंत्री ने यह भी कहा कि लॉकडाउन की वजह से पिछले दो महीने से राजस्व ना के बराबर प्राप्त हुआ है। सीएम मनोहर लाल ने आश्वासन दिया कि इस आर्थिक घाटे को पूरा करने के लिए मजबूत नीति बनाई जाएगी। सीएम ने यह भी बताया कि लॉकडाउन अवधि के दौरान हरियाणा में बेहतर प्रबंध किए गए थे। सरकार की ओर से जरूरतमंदों के लिए एक करोड़ रुपए की राशि खर्च की गई है। साथ ही सभी सामाजिक संगठनों ने भी जरूरतमंदों को खाने पीने का राशन पहुंचाने में मदद की है।